एक तरफ मुकेश सहनी इस बात का दावा कर रहे हैं कि 2025 के विधानसभा चुनाव में वो INDIA गठबंधन के साथ रहेंगे और दूसरी तरफ वही मुकेश सहनी इस बात का भी दावा कर रहे हैं कि वो बिहार विधानसभा चुनाव 2025 के लिए 243 सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। अब आप इस बात को समझिए कि मुकेश सहनी अपने ही बातों में विरोधाभास दिखा रहे हैं और क्या ये इस बात का संकेत है कि मुकेश सहनी INDIA गठबंधन से अलग हो सकते हैं और 2025 के विधानसभा चुनाव में अकेले चुनाव लड़ सकते हैं, अकेले दम पर, और चुनाव में आकर के बड़े-बड़े राजनीतिक दलों का खेल बिगाड़ सकते हैं। अब ये बातें क्यों चल रही है, इसके पीछे का कारण क्या है, इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। याद कीजिए 2024 का लोकसभा चुनाव, जब तेजस्वी यादव मुकेश सहनी के साथ हेलीकॉप्टर में बैठ करके यात्रा कर रहे थे और बिहार के तमाम जगहों पर जाकर के लोकसभा चुनाव का प्रचार कर रहे थे, लोगों से वोट की अपील कर रहे थे। और अब 2025 का विधानसभा चुनाव होने वाला है, लगभग एक साल का समय जो है इसमें बाकी है और बिहार के तमाम राजनीतिक दल जो है वो अपनी अपनी तैयारी कर रहे हैं। और इसी बीच मुकेश सहनी ने एक बयान दिया है। बयान ये कि 2025 के विधानसभा चुनाव के दौरान मुकेश सहनी 243 सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। और मुकेश सहनी का ये दावा इस लहजे से खास है क्योंकि मुकेश सहनी को लेकर के ये अटकलें लग रही थी कि वो INDIA गठबंधन का साथ छोड़ने वाले हैं, तेजस्वी यादव का साथ छोड़ने वाले हैं और एनडीए में शामिल हो सकते हैं। लेकिन अब मुकेश सहनी ने जो अलग दावा कर दिया है कि वो बिहार के विधानसभा चुनाव में 243 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, ये उनको एक अलग राजनीतिक मोड़ पर ले जाकर के खड़ा कर रहा है। और लोग इस बात को लेकर के अब कयास लगा रहे हैं कि क्या मुकेश सहनी INDIA गठबंधन से अलग होने के बाद अकेले चुनाव लड़ने वाले हैं। इस बार बिहार की जो राजनीति होने वाली है, 2025 का विधानसभा चुनाव जो होने वाला है वो काफी तरीकों से अलग होने वाला है, क्योंकि इस बार प्रशांत किशोर मैदान में है, वो भी 243 सीटों पर जनसुराज के लड़ने का दावा कर रहे हैं और मुकेश सहनी भी 243 सीटों पर चुनाव की तैयारी कर रहे हैं। मतलब ये कि बिहार में तमाम राजनीतिक दलों के बीच अगर मुकेश सहनी अलग से अपने प्रत्याशियों को उतारते हैं तो हो सकता है कि एक बड़ा खेल हो जाए और खेल ऐसा हो जाए कि बिहार के तमाम बड़े-बड़े राजनीतिक दलों के लिए एक मुश्किल खड़ी हो जाए। प्रशांत किशोर पहले ही तमाम राजनीतिक दलों के लिए एक बहुत बड़े चुनौती के रूप में दिखाई दे रहे हैं और अब मुकेश सहनी का ये दावा जो है इसी ओर ले जा रहा है और इस बात का संकेत दे रहा है कि 2025 के विधानसभा चुनाव से पहले मुकेश सहनी INDIA गठबंधन से हट सकते हैं। हो सकता है कि वो एनडीए में भी न जाए और हो सकता है कि वो अकेले चुनाव लड़ें और इस कारण से तेजस्वी यादव को नुकसान भी हो सकता है। हो सकता है कि तेजस्वी यादव की पार्टी को या फिर उनके गठबंधन को सबसे ज्यादा नुकसान हो। अब मुकेश सहनी आगे क्या करेंगे ये तो वक्त बताएगा, लेकिन मुकेश सहनी का ये जो दावा है फिलहाल बिहार में राजनीतिक पारा हाई करने के लिए काफी है। ये भी हो सकता है कि मुकेश सहनी प्रेशर पॉलिटिक्स कर रहे हो और हो सकता है कि तेजस्वी यादव और महागठबंधन जो है, INDIA गठबंधन, उस पर दबाव बना रहे हो अभी से कि 2025 के विधानसभा चुनाव में जब सीटों का बंटवारा हो तो मुकेश सहनी को कमतर नहीं आका जाए। लेकिन अब मुकेश सहनी का ये प्रेशर पॉलिटिक्स है या फिर 2025 के विधानसभा चुनाव के समय अलग होने का सुर है, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन अगर ऐसा कुछ होता है तो bihar के तमाम राजनीतिक दलों के लिए एक बड़ी चुनौती के रूप में मुकेश सहनी उभरेंगे। बाकी अब आप इस खबर को लेकर के क्या सोचते हैं, मुकेश सहनी के इस दावे को लेकर के क्या सोचते हैं, और आपको क्या लगता है कि मुकेश सहनी अगर 243 सीटों पर विधानसभा चुनाव लड़ते हैं तो उनकी पार्टी को क्या फायदा या नुकसान होगा? अपनी राय कमेंट करके हम तक भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।